वेल तो hey guys welcome to my channel my name is Pankaj. तो वेल आपका स्वागत है Normy Wrestling में। एंड इस वीडियो के अंदर बात करने वाले कि Crown Jewel 2022 का फाइनली स्टेज का वीडियो लीक होते हुए दिखाई दे चुका है। तो उस थिंग के ऊपर डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। And money in the bank pay per view को भी लेकर एक काफ़ी बड़ी अपडेट है, जो कि हमें अब money in the bank pay per view भी कैंसिल होते हुए दिखाई देगा। तो इस थिंग के ऊपर भी डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। एंड WWE के DRAFT के क्या कुछ प्लान्स होने वाले तो इसको भी लेकर एक काफ़ी बड़ी अपडेट है, इस थिंग के ऊपर भी बात करने वाले हैं। एंड ऑल्सो और SETH ROLLINS का हमें नया लुक भी देखने को मिला है, तो इस थिंग के ऊपर भी बात करेंगे। और Firefly FUNHOUSE हमें एक बार फिर से वापस आते हुए दिखाई दे सकता है। एंड और भी अच्छी खासी अपडेट होने वाली है इस वीडियो के अंदर, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो ऐसे लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। ओके, तो चलते हैं फ्रेंड टॉपिक पे आते हैं। ओके, सो टॉपिक की शुरुआत करते हैं एल ए नाइट की तरफ से। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि एल ए नाइट को लेकर अपडेट हमें यहाँ पर यह देखने को मिली है कि जो एल ए नाइट का हमें फर्स्ट फ्यूड देखने को मिलेगा वो Crown Jewel के बाद देखने को मिलेगा। अभी करंटली यहाँ पर हमें रैंडमली एल ए नाइट को WWE यहाँ पर यूज करते हुए दिखाई दे रही है और Crown Jewel के बाद यहाँ पर हमें प्रॉपर फ्यूड देखने को मिलने वाला है एल ए नाइट का। तो ये काफ़ी बड़ी अपडेट यहाँ पर देखने को मिल रही है एल ए नाइट को लेकर। बढ़ते हैं वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है कि Crown Jewel 2022 के अंदर और भी मैचेस यहाँ पर ऐड होते हुए दिखाई दे चुके हैं आज के स्मैकडाउन के अंदर, जो कि हमें फर्स्ट यहाँ पर देखने को मिल रहा है the Usos versus Butch and Ridge Holland का, जो कि हमें अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियनशिप के लिए मैच देखने को मिलेगा। सो WWE जो कि हमें ये मैच ऐड करते हुए दिखाई दे चुकी है, तो ये भी देखना काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा। एंड ऑल्सो यहाँ पर बियांका ब्लेयर वर्सेस बेली का भी मैच ऐड होते हुए दिखाई दे चुका है, जो कि हमें एक लास्ट वुमेन स्टैंडिंग मैच देखने को मिलने वाला है for the Raw women championship के लिए। So last women standing match and also यहाँ पर WWE ऐड करते हुए दिखाई दे चुकी है, जो कि Crown Jewel के लिए अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियनशिप के लिए भी मैच, तो काफी अच्छी खासी बात है। वेल, इन दो मैचेस के ऊपर आपके क्या थॉट्स है वो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बता देना। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है एमा को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि आज के स्मैकडाउन के अंदर हमें एमा का डेब्यू देखने को मिला पाँच साल बाद। एंड फाइनली हमें एमा जो कि रिटर्न करते हुए दिखाई दी WWE के अंदर, और रिटर्न करते उन्होंने रोंडा राउजी को चैलेंज किया, जहां पर रोंडा राउजी ने उनको हरा दिया। तो ये एक काफ़ी अच्छा खासा सेगमेंट हमें यहाँ पर देखने को मिला, उतना अच्छा खासा भी नहीं था। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि Crown Jewel 2022 के स्टेज को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि Crown Jewel 2022 का स्टेज का यहाँ पर वीडियो लीक होते हुए दिखाई दे चुका है। जैसा कि आप यहाँ पर ये वीडियो देख सकते हो, जहां पे हमें Crown Jewel का स्टेज अभी तैयार होते हुए दिखाई दे रहा है, पूरी तरीके से बिल्कुल भी अभी तैयार नहीं हुआ है। और जैसा कि हम सभी लोग देख सकते हैं कि रिंग के ऊपर का जो हमें टाइटल ट्रॉन स्क्रीन टाइप का देखने को मिलता है, तो वो स्क्रीन टाइप का हमें यहाँ पर WWE अभी तक बनाते हुए दिखाई दे चुकी है स्टेज को लेकर। लेकिन जो हमें स्टेज देखने को मिलेगा, स्टेज को लेकर अभी पूरी तैयारी यहाँ पर नहीं देखने को मिली है।
स्टेज अभी तैयार किया जा रहा है। तो देखते हैं हमें स्टेज की फोटो अगर और देखने को मिलती है तो मैं ज़रूर आप लोग के साथ में शेयर करूंगा। वैसे इस वीडियो को देखकर हम लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमें स्टेज कैसा देखने को मिल सकता है क्राउन ज्वेल का। तो हमें जैसा स्टेज यहाँ पर देखने को मिल रहा है फिलहाल के टाइम पे तैयार हुआ वो तो अभी यहाँ पर पता नहीं चल रहा है, लेकिन जैसे ही इसको लेकर और भी फोटोज़ आएंगी मैं ज़रूर आप लोग के साथ में शेयर कर दूंगा। तो ये कुछ यहाँ पर वीडियो देखने को मिल रही है Crown Jewel 2022 के स्टेज को लेकर। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है SETH रॉलिंस के नए लुक को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि यहाँ पर हमें एक फ़ोटो लीक होते हुए दिखाई दी है, जैसा कि आप यहाँ पर ये फोटो देख सकते हो। तो इस फोटो के अंदर हमें SETH रॉलिंस का एक नया लुक देखने को मिल रहा है और SETH रॉलिंस के जो बाल हैं उनको कलर्ड किया गया दिखाई दे रहा है, जैसा कि आप यहाँ पर फोटो में देख ही सकते हो। तो ऐसा लग रहा है कि SETH रॉलिंस का जो हमें पुराना लुक देखने को मिलता था ब्लंड वाला, वो लुक हमें एक बार फिर से वापस आते हुए दिखाई दे सकता है, जो कि हमें शुरुआत में द शील्ड के टाइम पे देखने को मिलता था। यानी कि हमें SETH रॉलिंस अपने पुराने वाले अंदाज में और पुराने वाले लुक के अंदर एक बार फिर से आते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो भाई ये भी देखना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि money in the bank pay per view को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि यहाँ पर हमें गिव मी स्पोर्ट्स और रेसल वोट्स यानी कि इन दोनों का जो कोलेबोरेशन देखने को मिला है। सो रेसल वोट्स यहाँ पर गिव मी स्पोर्ट्स को रिपोर्ट देते हुए दिखाई देते हैं कि जो money in the bank pay per view हमें देखने को मिलता है, सो अब हमें हो सकता है कि जो Money In The Bank का पेपर व्यू है वो पेपर व्यू नहीं देखने को मिलेगा और Money In The Bank का जो मेंस एंड वुमेन्स का लैडर मैच है, ये लैडर मैचेस हमें ऐड होते हुए दिखाई दे सकते हैं, वो भी रसल मेनिया के अंदर। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर रिपोर्ट्स देखने को मिल रहा है इन दोनों वेबसाइट्स की तरफ से, गिव मी स्पोर्ट्स और रसल वोट्स की तरफ से। लेट्स सी वैसे हमें क्या कुछ देखने को मिलता है Money In The Bank को लेकर। तो इनके हिसाब से यही मानना है कि हमें money in the bank pay per view जो है वो हमें शायद से अगले साल ना देखने को मिले और जो Money In The Bank का स्टिपुलेशन है, Money In The Bank का जो लैडर मैच हमें देखने को मिलता है वो ऐड होते हुए दिखाई दे सकता है रसल मेनिया के अंदर। तो ये भी देखना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है Firefly FUNHOUSE को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि जेरो न्यूज़ की तरफ से हमें यहाँ पर रिपोर्ट ये देखने को मिल रही है कि WWE यहाँ पर Firefly FUNHOUSE का सेटिंग अप एक बार फिर से करते हुए दिखाई देगी, यानी कि Firefly FUNHOUSE को एक बार फिर से लाते हुए दिखाई दे सकती है। तो ये कुछ हमें यहाँ पर जेरो न्यूज़ की तरफ से रिपोर्ट देखने को मिली है। लेट्स सी वैसे हमें यहाँ पर क्या कुछ देखने को मिलता है इस थिंग को लेकर। एंड ऑल्सो आज के स्मैकडाउन के अंदर हमें अंकल हाउडी का कैरेक्टर देखने को मिला। तो लेट्स सी भाई अंकल हाउडी के इस कैरेक्टर को लेकर और भी क्या कुछ देखने को मिलता है। और आज के स्मैकडाउन के अंदर अंकल हाउडी का हमें पूरा का पूरा फेस रिवील होते हुए दिखाई दिया, जैसा कि हमने आज के स्मैकडाउन के अंदर देखा।
और अंकल हाउडी का जो हमें क्यूआर कोड देखने को मिला था उसके अंदर ये पता चलता है कि जो Bray Wyatt है वो एक लायर है, तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिलता है, यानी कि झूठ बोल रहे Bray Wyatt. तो देखते वैसे भाई Bray Wyatt के इस कैरेक्टर को लेकर और भी क्या कुछ देखने को मिलता है। और अंकल हाउडी की तरफ से हमें एक प्रोमो भी काफ़ी अच्छा खासा देखने को मिलता है, जहां पर वो काफ़ी कुछ चीज़ों को लेकर टीज करते हुए दिखाई देते हैं और Bray Wyatt को लेकर हमें यहाँ पर काफ़ी कुछ देखने को मिलता है इस स्मैकडाउन के अंदर। अब let's see भाई हमें और भी क्या नए कैरेक्टर्स देखने को मिलेंगे, या फिर हमें अंकल हाउडी का जो कैरेक्टर है ये हमें अंकल हार्पर के कैरेक्टर को भी लाते हुए दिखाई देने वाला है। तो let's see वैसे हमें क्या कुछ देखने को मिलता है। और अंकल हाउडी का जो कैरेक्टर हमें अपीयर होते हुए दिखाई दिया स्मैकडाउन के अंदर जिस टाइम पे टाइटल ट्रोन स्क्रीन पे, तो उस टाइम पे हमें एक तरीके से पीछे काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ देखने को मिला एक और कैरेक्टर को लेकर। तो let's see भाई हमें क्या कुछ देखने को मिलता है, वो तो आने वाले स्मैकडाउन के अंदर हमें रिवील होते हुए दिखाई दे ही जाएगा। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है WWE DRAFT को लेकर। तो ड्राफ्ट को लेकर यहाँ पर काफ़ी बड़ी अपडेट देखने को मिली है। तो यहाँ पर हमें जेरो न्यूज़ की तरफ से एक अपडेट देखने को मिली है कि जो हमें ड्राफ्ट है ये हमें कब तक देखने को मिलेगा, तो इसको लेकर यहाँ पर डेट बताते हुए दिखाई देते हैं जेरो न्यूज़, जहां पर जेरो न्यूज़ का ये कहना था कि हमें WWE का ड्राफ्ट हो सकता है कि थर्ड अप्रैल और इसके बाद तो सेवेंथ अप्रैल को देखने को मिले, यानी कि रसलमेनिया के बाद का जो हमें मंडे नाइट रॉ देखने को मिल सकता है उसके अंदर ड्राफ्ट देखने को मिलेगा मंडे नाइट रॉ की तरफ से, और सेवेंथ अप्रैल को स्मैकडाउन का हमें ड्राफ्ट देखने को मिल सकता है। तो ये कुछ हमें यहाँ पर ड्राफ्ट को लेकर जेरो न्यूज़ की तरफ से बड़ी अपडेट देखने को मिलती है। वैसे let's see भाई ड्राफ्ट को लेकर हमें और भी क्या कुछ देखने को मिलता है। तो ये कुछ अपडेट यहाँ पर देखने को मिल रही है WWE के ड्राफ्ट को लेकर और Money In The Bank को लेकर। तो इन सारी थिंग्स के ऊपर आप लोगों का क्या ओपिनियन है वो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बता देना। वेल वैसे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो यार लाइक करो, डिसलाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना कर सकते हो। Instagram एंड Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाके जरूर फॉलो भी कर लो। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।
समय की मार है ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।